Hello friends, welcome to hemanshi's world. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस सी रेसिपी लेके आई हूँ।
तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस सोयाबीन और आलू की सब्जी। अब फ्रेंड्स, आपने बहुत बार सब्जी बना के खाई होगी सोयाबीन की, लेकिन जैसे आज मैं आपको बना के बता रही हूँ ना फ्रेंड्स, अगर आपने एक बार इस तरीके से बना ली तो आपको बार-बार यही स्टाइल में सोयाबीन की सब्जी बनानी पड़ेगी। फ्रेंड्स, इसके अंदर बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो आप नॉनवेज खाना भी भूल जाएंगे फ्रेंड्स। तो आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा रेसिपी, और अगर आपको पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर से ज़रूर क्लिक करना है। SHARE कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि वो भी बना के एंजॉय कर सकें। कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ये लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आपको सारे लेटेस्ट वीडियोज़ की अपडेट मिलती रहे और ये बिल्कुल फ्री है।
तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। Let's start it.
इसके लिए देखिए, यहाँ पे मैंने एक कप के करीब यहाँ पे सोयाबीन ले ली है और इसके अंदर हम गर्म पानी डालेंगे इसको भिगोने के लिए। तो मैंने बिल्कुल उबलता हुआ पानी इसके अंदर डाल दिया है और अब इसको हम ढक के कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे, ताकि अच्छे तरीके से फूल के डबल हो जाए और सॉफ्ट हो जाए। ये करना बहुत ही ज़रूरी है फ्रेंड्स, तो इसको मैं ढक देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं और ये आप देख सकते हैं जो हमारी सोयाबीन की बड़ी है, nutrela है, ये डबल हो गया है बिल्कुल साइज़ में। तो अब मैं चार से पाँच पानी में इसको धो लूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने चार से पाँच पानी से धो लिया है और ये देखिए ये बहुत ही सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब जब आप इसकी सब्ज़ी बनाएंगे ना तो अंदर तक इसके स्वाद आएगा, रस जाएगा, तो ये बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो अभी मैं इसका पानी बिल्कुल अच्छे से निचोड़ के निकाल लेती हूँ। इसके बाद देखिए इसके अंदर मैं तीन चम्मच के करीब दही डाल रही हूँ और इसके अंदर मैं एक छोटा चम्मच के करीब लाल मिर्ची का पाउडर डाल रही हूँ। थोड़ा सा मैं नमक डाल रही हूँ इसके अंदर और इसके अंदर मैं आधे से थोड़ा सा कम चम्मच गरम मसाले का डाल रही हूँ। और अब इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और ये जो मैरिनेट है इसके अंदर हम इसको कम से कम पंद्रह मिनट रख देंगे। तो फ्रेंड्स, जब तक हमारी सोयाबीन मैरिनेट हो रही है, आइए प्याज को हम भून लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है। इसके अंदर मैं एक बड़ा चम्मच के करीब तेल डाल रही हूँ और इसके अंदर फ्रेंड्स मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरीके से बारीक काट के डाल दिया है। इसके अंदर फ्रेंड्स मैं एक चुटकी के करीब नमक डाल रही हूँ और इसको हम मिक्स करेंगे और बिल्कुल हाई फ्लेम पे हम इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से गोल्डन ब्राउन करेंगे। फ्रेंड्स, नमक डालने से ये अच्छे तरीके से इक्वली ब्राउन होगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने अच्छे से ब्राउन कर लिए हैं। ऐसा कलर हो जाना चाहिए आपके प्याज का, इससे gravy में अच्छा टेस्ट आएगा। तो फ्रेंड्स, इसके बाद हम इसके अंदर ये हमारी मैरिनेट की हुई सोयाबीन की वड़ियाँ डाल देंगे और इसको मिक्स करेंगे और कम से कम इसको दो मिनट तक चला लेंगे।
तो फ्रेंड्स, दो मिनट इसको मीडियम आंच पे सेकने के बाद इसके अंदर हम अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रहे हैं। तो एक से सवा चम्मच के करीब मैं इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, एक से डेढ़ मिनट इसको भूनने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे आलू। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा आलू इस तरीके से बड़े-बड़े टुकड़ों में काट के डाल दिया है और इसको मिक्स कर लेंगे। आइए अब इसके अंदर मसाले भी डाल लेते हैं। तो मैं इसके अंदर पहले तो हरी मिर्ची डाल लेती हूँ। तो दो हरी मिर्च को मैंने इस तरीके से बारीक काट के डाल दिया है इसके अंदर। तो फ्रेंड्स, इसके बाद इसके अंदर आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर और एक चम्मच के करीब मैं इसके अंदर धनिए का पाउडर डाल रही हूँ और थोड़ा सा नमक भी डाला है मैंने इसके अंदर। फ्रेंड्स, याद रखिए हमने सोयाबीन की वड़ी के अंदर भी नमक और मिर्च डाला था, तो थोड़ा सा देख के डालिएगा। तो फ्रेंड्स, इसके बाद इसको हम धीमी आंच पे कम से कम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको भून लिया है, मसालों में से अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब इसके बाद यहाँ पे मैंने चार बड़े साइज़ के टमाटर हैं, इनको पीस के इनकी पेस्ट बना ली है और थोड़ी-थोड़ी करके हम इसके अंदर ये टमाटर प्यूरी डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे और भुनते जाएंगे। तो फ्रेंड्स, थोड़ा-थोड़ा करके डालने से क्या होता है, जो gravy है उसके अंदर कच्चेपन का टेस्ट नहीं आता, अच्छे से भुनी हुई हमारी टेस्टी gravy तैयार होगी। तो आप थोड़ा-थोड़ा करके पोर्शन पोर्शन में टमाटर डालिएगा और भूनते जाइएगा, इससे gravy बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे टमाटर डाल दिए हैं और ये अच्छे से हमारे मसाले भुन गए हैं, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसके बाद मैं दो कटोरी के करीब पानी इसके अंदर डाल रही हूँ। तो एक कटोरी तो मैंने डाल दिया है, इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और एक कटोरी मैं इसके बाद और डाल दूँगी। तो ये देखिए इतना पानी होना चाहिए, आपकी डूब जानी चाहिए आलू और बड़ी इसके अंदर। और इसके बाद इसको ढक के हम कम से कम दस से पंद्रह मिनट के लिए धीमी आंच पे पकने देंगे। बीच-बीच में चेक करते रहिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं और ये देखिए हम चेक कर लेते हैं, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसके अंदर से। तो इसके अंदर हम आलू चेक कर लेते हैं। देखिए बिल्कुल अच्छे तरीके से आलू पक गए हैं और सोयाबीन की बड़ी भी बहुत ही अच्छे तरीके से पक गई होगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसके बाद इसके अंदर मैं गरम मसाला डाल रही हूँ, बिल्कुल वन फोर्थ चम्मच के करीब। और इसके अंदर फ्रेंड्स थोड़ा सा हम हरा धनिया डालेंगे। तो ये हमारी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस नॉनवेज जैसे फ्लेवर वाली nutrela की sabzi बनके तैयार हो गई है। I hope friends आपको ये सब्ज़ी पसंद आई होगी। फ्रेंड्स आप चाहें तो इसके अंदर gravy ज़्यादा भी कर सकते हैं और चाहें तो और भी ज़्यादा सुखा के इसको और ज़्यादा गाढ़ी gravy वाला सोयाबीन बना सकते हैं। तो आप ये ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करें तो मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मैं हमेशा से आपके कमेंट्स का इंतज़ार करती हूँ। इसके अलावा फ्रेंड्स और भी टेस्टी डिलीशियस sabzi recipes देखनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और फर्स्ट कमेंट में मैं लिंक दे रही हूँ ज़रूर से ज़रूर चेकआउट कीजिएगा।
आई होप फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक का बटन ज़रूर क्लिक कीजिएगा, SHARE कीजिएगा इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ व्हाट्सएप एंड फेसबुक ग्रुप्स में, ताकि वो भी बना के इंजॉय कर सके। कमेंट करके मुझे बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, मैं हमेशा से आपके कमेंट्स का इंतज़ार करती हूँ और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं ऐसी किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
और फ्रेंड्स ये कुछ दूसरे वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.